अलो दोस्तों वैलकम टो हमारे केम्य ओफिशल and my name is अभराव तो दोस्तों अभी अभी औरभी की तरफ से नई अपडेट जाडी कर दी गई है और नया अपडेट जो आया है जो नटीस है लेवल शिक्जाम को लेकर ठीक है लेवल 6 उक्जाम को लेकर जो नई अपडेट आई जारी कर दी गई है और सिड्यूल मतलब पूरी तरीके से आपका डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन का डेट क्या रहने वाला है कब तक आपके डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन होंगे यह पूरा इस नूटिस में कहा गया है और क्या-क्या है मतलब कब से कब तक आपका डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन रहने वाला है जिस नौट वेरिफिकेशन होना है यह पूरी तरीके से नोटिस में यह डिट decide कर दिया गया है इस दिन आपका document verification होगा और क्या कहा गया है इसके साथ candidate can upload candidate can download the dv e-call letter from the official website और अभी चिन नहीं मतलब candidate अपना e-call letter download कर सकते है document verification का सिर्फ official website पे और अभी के official website पे या चिन नहीं जोन का है तो चिन नहीं जोन के website पे ठीक है और कपसे वो download कर सकते है 179-2022 से 17 सितंबर 2022 से आप अपने dv की e-call letter मतलब document verification का e-call letter आप download कर सकते हैं इस सब के साथ candidate have to upload ठीक है scan color copies of certificate जितने भी आपके certificate है ठीक है जो जो मांगे गया है notice में आपने notice देखा आई होगा rrb ntpc का नहीं देखा है तो आप google पे जाके notice download कर लिजे जो पहली बार जब vacancy आई थी जो notice आई थी ठीक है उसमें document verification के लिए क्या क्या मांगे गया है वो पूरा उसमें mention किया गया है आप उसको download कर लिजा और सभी certificate का color copy color copy पूरी तरीके से ठीक है document as listed page number dve call letter as applicable individual case और आपको कहां पे upload करना है rrb dv के website पे जाके आपको पूरी तरीके से ये document की scan color copy पूरी तरीके से certificate का आपको वहाँ पे जाके upload कर देना है ठीक है और ये upload करने का जो link है ये कब से update होगा आपका तो which will be activated 17 सितंबर 2022 से link activate हो जागा आप जाके वहाँ पे upload कर सकते हैं नहीं upload करेंगे तो document verification आपका नहीं होगा आप पूरी प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे अगला इसमें कहा गया है कि the instruction for uploading the certificate document is available in the portal ठीक है तो पूरी तरीके से जो instruction है ठीक है कौन कौन से certificate आपको upload करने document ये पूरी तरीके से portal पे आपको मिल जाएंगे ठीक है अवेलबल है ठीक है और इन सब के साथ आथ क्या का गया candidate are advised to read detail instruction given in the call letter carefully and submit all required certificate document original at the time of day we तो पूरी तरीके से candidate को advice किया गया है कि आप पूरी तरीके से detail instruction को पढ़िए जो call letter में आपके e-call letter जो 17 सितंबर से पूरी तरीके से जो जारी कर दिया जाएगा e-call letter ठीक है उसको पूरा पढ़िए और उसके according आप 17 सितंबर के बाद link भी activate होगा फिर उसी dv के according आप पूरे certificate को और original document को document verification के समय आपका मांगा जाएगा उस समय आप पूरी तरीके से उस website मतलब rrb dv के website पर जाके पूरी तरीके से upload कर दिजे ठीक है तो यह बाते कहीं गई है ठीक है आज के date में जो नूटिस जारी की गई है इस चैन को जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे लाइक कर दीजे ठीक है कोई भी अपडेट आती रहेगी आप तक तुरंद पहुंसती रहेगी ठीक है कोई भी अगर आपके माइन में कोई question है तो आप comment करके पूस सकता है ठीक है तो यह नोटिस जारी की गई थी डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन के लिए तो मिलते है नेक्स वीडियो में टिक के रहन गुडबाए